अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं। इसके साथ हम आपको बता दें कि सऊदी अरब में अभी जो छः साल का कानून है उसको लेकर एक नई अपडेट दी गई है, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। और हम आपको बता दें कि सऊदी अरब में अभी एक पेट्रोल वितरण स्टेशन पर हमला किया गया है, इसके बारे में भी एक नई जानकारी। तो सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि सबसे पहले इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हमले को लेकर, क्योंकि सऊदी अरब में लगातार हमले किए जा रहे हैं और लोग भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हैं। हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो यमन के अरब लीग के एक प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल तुर्क अल मालकी हैं, उनकी तरफ से कहा गया है कि जिद्दा में अमारको के पेट्रोलियम वितरण स्टेशन पर शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर हमला किया गया था, लेकिन वहां पर कुछ भी सबूत नहीं मिले। मतलब यह है कि दो टैंक में आग लग गई थी, लेकिन किसी की हताहत होने की कोई भी खबर नहीं मिली है। दोस्तों ये हमले इसलिए किए जा रहे हैं पेट्रोल कंपनी पर और पेट्रोल स्टेशन पर, ताकि जो हड्डी है वो एक तरह से टूट जाए और जो सऊदी अरब है वो बिखर जाए, इसलिए हमले किए जा रहे हैं। जो मेन इनका जड़ है वो तेल ही है, इसलिए ये सारा कार्यक्रम चल रहा है। और ये माना जा रहा है कि ऐसा करने में कोई भी सफल नहीं होगा, क्योंकि सऊदी के जो प्रवक्ता हैं उनकी तरफ से ये बयान देखने को मिला है। दोस्तों अगली अपडेट एक नए कानून और एक नए जुर्माना को लेकर है। सबसे पहले मैं आपको बता दें कि सऊदी अरब में अगर कोई भी पर्यावरण सुरक्षा के अधीन उल्लंघन करता है, मतलब ये है कि अगर कोई भी बिना लाइसेंस के मछली पकड़ता है तो ऐसे में उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। सऊदी अरब के अंदर अभी अभी तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बताया गया है कि इन लोगों के पास में तीन बंदूकें, दो अग्नेयास्त्र और तिरालीस शिकार पक्षी, कवक जीवों के लिए दो आकर्षित करने वाले उपकरण है, 625 गोला बारूद। दोस्तों इन लोगों के पास जो छिड़काव का उपयोग करके पकड़ने का साधन था उसके लिए एक लाख रियाल का जुर्माना लगाया गया है और कवक जीवों को आकर्षित करने के लिए जो साधन था उसके लिए अस्सी हजार और बिना लाइसेंस के जो शिकार कर रहे थे उसके लिए इनके ऊपर दस हजार रियाल का जुर्माना लगाया गया है। अगर आप भी ऐसी गलती करते हो तो आपके खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों बात कर लेते हैं छह साल के नए कानून को लेकर क्या जानकारी है। सबसे पहले ये जानकारी आपको होना चाहिए कि एक्सपर्ट अजनबी को ऊपर ये कानून लागू किया जाएगा। तो यस, ये कानून सभी एक्सपर्ट सभी देश के लोगों के लिए लागू किया जाएगा। यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर आप सऊदी अरब में अब एक नए वीज़ा पर सफ़र करते हो तो वहाँ पर सिर्फ आपको छः साल का टाइम दिया जाएगा। छः साल के बाद आपको आपके देश जाना होगा, उसके बाद आप जो है दोबारा नए वीज़ा पर सऊदी अरब में आ सकते हो। दोस्तों ये जानकारी आप कई चैनलों के माध्यम से देख ही रहे होंगे, लेकिन हम आपको बता दें कि यहाँ पर अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है और जो भी विधेयक है उसके तहत ये अगर पास भी किया जाता है तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और सरकार को भी इसकी जो समस्या है उसको हल करना पड़ेगा। इसलिए जब तक समस्या हल नहीं होती है यह कानून नहीं लागू होगा। तो ये मान के चलिए कि अभी कुछ भी उम्मीद नहीं है ये कानून लागू करने के लिए।